नमस्कार फ्रेंड। फ्रेंड, आज से सौ साल पहले जो व्यक्ति अपने बालों को खूबसूरत करने के लिए, अपने होठों को खूबसूरत करने के लिए, अपने चेहरे को खूबसूरत बनाए रखने के लिए जो प्रयोग में लाती थी जो चीज़ें, वो आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। फ्रेंड, वीडियो बिल्कुल भी स्किप मत करना, बहुत ही इंपॉर्टेंट मैं आपको टिप्स देने वाला हूं, बहुत ही इंपॉर्टेंट मैं आपको रेमेडी बताने वाला हूं, जो कि आज से सौ साल पहले क्या करते थे व्यक्ति। हजारों लाखों रुपए हम बर्बाद करते हैं केवल चेहरे को संवारने के लिए, बालों को खूबसूरत बनाने के लिए, लेकिन फ्रेंड इनसे कोई खास फर्क नहीं पड़ता। और जो फ्री में चीज़ें उपलब्ध हैं उनका बहुत ही खास असर पड़ता है हमारी खूबसूरती के लिए, तो उनको हम समझ नहीं पाते, उनका प्रयोग कर नहीं पाते, क्योंकि उसके बारे में हमें कोई जानकारी मिलती ही नहीं। इसलिए फ्रेंड, इस चैनल पर केवल और केवल आपको केमिकल से रहित, जो कि आपके लिए खूबसूरत बनाए रखे, जो कि आपके पैसों को बर्बाद होने से बचाए, इस तरह की वीडियो मैं हमेशा अपलोड करता ही रहता हूं, तो वीडियो पूरा देखा करें। इस तरह की वीडियो आपको यदि पसंद है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, और जब आप बेल का बटन दबाएं तो आपको इसको ऑल पर सेलेक्ट करना है, तभी जाके आपको मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन मिल पाएंगे। ठीक है फ्रेंड, अब ध्यान से मेरी बातों को सुनना, बहुत ही इंपॉर्टेंट मैं आपको बातें बताने वाला हूं। सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा बालों के लिए। फ्रेंड, कुदरत ने हमें घी एक ऐसा दिव्य औषधि दी है कि कुल मिला के ये अमृत से कम नहीं है। आपके बालों के लिए, आपके चेहरे के लिए, आपके होठों के लिए बहुत ही गुणवान औषधि है ये घी। घी को हम खाने में यूज़ करते हैं, लेकिन आपको पता नहीं होगा घी क्या-क्या फ़ायदा पहुंचाता है हमारे खूबसूरती बढ़ाने के लिए। देखिए फ्रेंड, आज से सौ साल पहले जो महिलाएं, औरतें, लोग वगैरह किया करते थे, वही सब मैं आपको बताऊंगा। वो उस टाइम पे ना तो हेयर ऑयल था, ना कुछ ऐसी चीज़ें थी कि जो अपने बालों में यूज़ किया करती थी। खेतों की काली मिट्टी अपने बालों में यूज़ किया करती थी शैम्पू की जगह। उनके बाल ऐसे काले रहते थे, कभी भी समय के पहले सफ़ेद नहीं होते थे। उनके बालों में शाइनिंग रहती थी, उनके बाल बड़े लंबे होते थे, घने रहते थे, कभी झड़ते नहीं थे। आप कभी खेतों की काली मिट्टी यूज़ करके देखना। वैसे आप खेतों पे नहीं जा सकते तो मैं आपको देसी, जो आप घर पर भी इसका यूज़ कर सकते हैं। कभी कभार आपको हफ्ते में या दो हफ्ते में ऐसा ज़रूर ही करना चाहिए। आपको बेसन लेना चाहिए, बेसन में थोड़ा सा आप आंवला पेस्ट मिला दीजिए और फिर इसमें आपको दही मिला लीजिए। इन तीन चीज़ों को शैम्पू की तरह यूज़ करके अपने बालों को कभी भी हफ्ते में एक बार या हफ्ते में दो बार या फिर पंद्रह दिन में एक दो बार ज़रूर करके देखिए, आपको ऐसा असर दिखेगा कि मज़ा आ जाएगा। और हफ्ते में एक आध दो बार ऐसा भी कर लेना, गुनगुना घी करना, घी को गर्म करना और फिर गुनगुना करना, रात को इसकी हल्की हल्की मालिश करना 10-15 मिनट बस। मैं लाइफ टाइम आपको कहता हूँ, लाइफ टाइम आपकी बालों की किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं रहेगी। ये हुआ बालों के लिए। अब मैं फ्रेंड आपको बताऊंगा आपके होंठों के लिए। उस टाइम पे लोग होंठों के लिए क्या करते थे, उस टाइम पे भी होंठ फटते थे, उस टाइम पे भी होंठ रूखे रूखे हुआ करते थे, उस टाइम पे भी किसी किसी के होंठ ब्लैक ब्लैक हुआ करते थे। तो उस टाइम पे वो क्या करती थी, दो चार बूंदें घी की लेने के बाद उसमें उस टाइम पे मिश्री होती थी, उस टाइम पे शक्कर बहुत कम मात्रा में पाई जाती थी, उस टाइम पे शक्कर की ऐसी फैक्ट्री नहीं थी। तो मिश्री को बांट कर मिश्री को थोड़ा सा एक दो चुटकी मिश्री को लिया और घी में मिक्स किया, अपने होंठों पर मला करती थी, जिससे उनके होंठों का कालापन दूर होता था और उनके होंठ कुदरती तरीके से दोबारा से गुलाबी बन जाते थे। तो ये हुआ होंठों के लिए। आपको चीनी इसका यूज़ कर सकती हैं, जैसे आपके पास मिश्री नहीं है तो मिश्री की जगह आप चीनी यूज़ कर सकती हैं, वो तो मिश्री यूज़ किया करते थे, आप चीनी करिए, ठीक है। और अब मैं आपको बताऊंगा फ्रेंड अपने चेहरे के लिए वो क्या करते थे। नहाते टाइम पे, जब उस टाइम पे साबुन ये चीज़ें नहीं थी तो वो ऐसे ही नहाया करते थे, लेकिन कभी-कभी उनके उनके चेहरे, उनकी इस बॉडी स्किन से बदबू आती थी, तो वो क्या करते थे उस टाइम पे बेसन, बेसन में आप थोड़ा पानी मिलाती थी और घी भी मिलाती थी, तो उसका एक लेप टाइप का तैयार करती थी, अपने पूरे चेहरे पर पूरी बॉडी पर लगा के, और फिर वो नहाती थी। ऐसा वो डेली नहीं करती थी, दो चार दिन में एक आध बार करती थी। तो आप भी यदि चाहें तो ऐसा कर सकती हैं, नहीं तो फिर आप अपने फेस को तो ये चीज़ लगा ही सकती हैं। तो फेस पर लगाने के बाद वो अपने चेहरे पर दो चार बूंदें घी की निकालकर हाथों में और अच्छी चेहरे की मालिश किया करती थी, ताकि उनका चेहरा हमेशा जवान रहे। वो साठ सत्तर उम्र की हो जाती थी, लेकिन उनका चेहरा ऐसा टाइट रहता था, ऐसा खिलता था जैसे कि अभी वो तीस पैंतीस की है। इसलिए घी इतना ही इम्पोर्टेंट चीज़ है, इतनी इम्पोर्टेंट रेमेडी है कि आप घी तो हमेशा ही यूज़ करती रहें। और शुद्ध घी, मैं आपको मार्केट वाले घी की बात नहीं कर रहा हूँ, आप किसी गाँव में जाइए, गाँव से शुद्ध घी आपको इस टाइम पर आराम से मिल जाएगा। शुद्ध घी लेके आइए, उसका प्रयोग करिए आप इन चीज़ों में। घी की मालिश करिए आप, थोड़ा सा गुनगुना करने के बाद, हाथों में लेने के बाद अच्छी खासी मालिश करिए आप अपने चेहरे की, ऐसा टाइट रहेगा, ऐसा खिलेगा आपका चेहरा। आप ये समझिए कि आप बिल्कुल लाइफ टाइम जवान रहने वाले हैं। इसलिए घी बहुत ही इंपॉर्टेंट रेमेडी है, इसका आप यूज़ हमेशा करते रहें। नमस्कार।